जो जो आज Mallikarjun Kharge ने जो स्पष्ट तौर पर कहा है, ये इंडिकेशन है कि कांग्रेस को भी एहसास हो गया, जैसा कि प्रियंका गांधी ने रायपुर के अपने भाषण में बोला था कि पूरा देश हमारी तरफ देख रहा है और उसमें कांग्रेस और विपक्ष की बात हो रही थी। तो कांग्रेस को भी इस बात का एहसास है कि तमाम मतभेदों को भुलाएं, सारे विपक्षी पार्टी को एक एक एकजुट करें और ये इनिशिएटिव भी कांग्रेस ले और ये दावा ना करे कि प्रधानमंत्री पद जो है वो हमारे साथ रहेगा। Is it a change in stance?
बिल्कुल आशुतोष, इसको हम थोड़ा पर्सपेक्टिव में देखें, क्योंकि जब manish sisodia की अरेस्ट हुई थी तो कांग्रेस ने कुछ नहीं कहा था, ना उन्होंने सपोर्ट में कहा था ना कुछ अगेंस्ट तो कहा नहीं, पर सपोर्ट में पहले कुछ स्टेटमेंट नहीं आई थी, सिर्फ अभिषेक मनु सिंघवी की स्टेटमेंट आई थी जो सिसोदिया के वकील भी हैं, उनको फिर क्लैरिफाई भी करना पड़ा था कि मैंने सिर्फ वकील के नाते कहा था, कांग्रेस लीडर के नाते नहीं सपोर्ट किया सिसोदिया को। जयराम रमेश ने उसको रीट्वीट किया था। उसके बाद आए दिल्ली के नेता, उन्होंने बिल्कुल क्रिटिसाइज किया और सीबीआई का पक्ष लिया। फिर एक रीथिंक हुआ और शक्ति सिंह गोविल ने स्टेटमेंट दी आम आदमी पार्टी के सपोर्ट में और सिसोदिया के अरेस्ट के खिलाफ। उसके बाद खड़गे, एक तरफ दिल्ली में ये हो रहा है, वहां पे खड़गे साहब कह रहे हैं कि like minded party should come together. तो एक तौर से कांग्रेस में भी थोड़ा सा रीथिंक हुआ है कि देखो हमको सबको एकजुट लेना है और कांग्रेस को एक तरफ से जिम्मेदारी भी लेनी है। और खड़गे साहब का भी बयान हम देखिए पर्सपेक्टिव में, स्टालिन का जो पार्टी बर्थडे पार्टी हुई थी वहां पर सारे विपक्ष के नेता नहीं आए थे, सबको ना बुलाया भी गया था, आम आदमी पार्टी को नहीं बुलाया गया था, टीआरएस को नहीं बुलाया गया था, ममता बनर्जी को नहीं बुलाया गया था। तो ये और जिनको बुलाया गया था उसमें से शरद पवार नहीं आए, नीतीश कुमार उनका खुद आज का जन्मदिन है वो नहीं आए, तो सारे नेता भी वहां पहुंचे नहीं, सिर्फ चार पांच नेता ही पहुंचे मेरे ख्याल, अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, फारूक अब्दुल्ला और खड़गे। तो इसको देख के विपक्ष का अभी यूनिटी का करना, खड़गे साहब का वो स्टेटमेंट और इनिशिएटिव लेना बहुत महत्वपूर्ण है, इस पॉइंट पे लेना। इन सब चीजों को बैकग्राउंड में देखकर उनको लग रहा है कि विपक्ष एकजुट नहीं हो रही है, तो आम आदमी पार्टी सिसोदिया के गिरफ्तार होने पर अगर कांग्रेस बाकी विपक्ष के साथ नई लाइन ले तो फिर कांग्रेस अलग हो जाएगी और विपक्ष एक तरफ हो जाएगा। तो उन्होंने ये सोच समझ के कांग्रेस ने भी अपनी लाइन को रीथिंक किया है। मेरे ख्याल this is a good move, maturity दिखा रहे हैं कांग्रेस के कि वो भी अब सबको साथ में एटलीस्ट सबके साथ चलें। अब लीडरशिप कौन ले, इसमें भी उन्होंने अच्छा पॉइंट बोला है, क्योंकि RAHUL GANDHI जो भी भारत जोड़ो भी करें उसके बाद भी भारत जोड़ो के एंड पे भी सारे नेता तो नहीं गए वहां पे, तो अभी भी टाइम लगेगा कि RAHUL GANDHI को वन सबसे फर्स्ट अमंग इक्वल बाकी विपक्षी पार्टी समझे। तो ये कांग्रेस पार्टी को ये कहना कि अभी कोई नेता नहीं होए लेकिन विपक्ष की यूनिटी कांग्रेस के बिना भी नहीं हो सकती, ये भी उन्होंने पॉइंट बनाया है। तो मेरे ख्याल से ये एक तरफ से अच्छा मैसेजिंग हो रही है कांग्रेस की तरफ से। और आपका जो सवाल था ना कि महाराष्ट्र का मॉडल पूरे भारत में क्यों नहीं रेप्लिकेट होता, क्योंकि वो मॉडल के लिए करता धरता चाहिए, जैसे कि शरद पवार हैं, हरकिशन सिंह सुरजीत थे, अभी कोई ऐसा लीडर नहीं है जो बिल्कुल ग्रेविटास के साथ जो एनडीए कन्वीनर हो जाए। मेरे ख्याल में मैं सोच रही थी कौन, सिर्फ सोनिया गांधी मेरे ख्याल में कर सकती हैं सबको इकट्ठा, उनकी थोड़ी गुडविल है।
उनके अ, अलावा और कौन नेता होएगा, क्योंकि सब ट्राई कर रहे हैं, स्टालिन ट्राई कर रहे हैं, उधर से, अ, ममता बनर्जी, पर ममता बनर्जी और ये टीआरएस का तो एक छोटा सा गुट है, अ, तीन चार पार्टीज का लेकर, अरविंद केजरीवाल तो एकला चलो है बिल्कुल, तो उनको कहीं कहाँ ले जाने में। पर अब जो सिसोदिया के साथ हुआ है, मनीष सिसोदिया के साथ, तो अरविंद केजरीवाल को भी, जैसे कि आपने कहा उद्धव ठाकरे को भी मिले, तो उनको भी लग रहा है कि अकेले नहीं होगा, उनको कहीं ना कहीं अपना, अ, नाव किसी के साथ जोड़नी है अपनी, अ, ट्रेन की बोगी, तो वो लीडरशिप के मोड में है, पर अभी उनकी पैन इंडिया, अ, पार्टी नहीं है, तो अरविंद केजरीवाल लीडर तो नहीं बन सकते, लेकिन कहीं ना कहीं कैंप में उनको जाना है। तो अगर विपक्ष के ये अपने अपने एम्बिशंस को थोड़ा दूर रख लें और ना नेता दिखाएं और इश्यूज पे क-, क-, करें, तो ये I think अच्छी फॉर्मूला है। और एक और चीज मुझे पता नहीं, हाँ
बिल्कुल, प्लीज प्लीज प्लीज।
हाँ, आपने पूछा था ना अखिलेश यादव के बारे में कि क्यों उनको वैसे लगता है। अखिलेश यादव का भी एक प्रॉब्लम है, उनको लगता है कि कांग्रेस ने उनके केसेस शुरू करे थे, तो अभी अखिलेश यादव का भी एकजुट होना, कांग्रेस के साथ होना, तो सबके अपने अपने जो खुंदक हैं इधर उधर से, वो सब, अ, उसको I think subdue करके एक पॉइंट पे आना, एक प्लेटफॉर्म पे आना, it's showing कि सब के ऑपोजिशन में ये रियलाइजेशन हो रहा है कि हमको इकट्ठे ही होना पड़ेगा टू डिफीट द बीजेपी। और ये ईडी का मामला शायद Modi जी ने तो मजाक में कहा था, but it's coming back to haunt him कि ईडी ही यूनाइट करेगी सबको, ये थोड़ा सा इन पे बूमरैंग ही करेगा, उन्हीं का मजाक उनके ऊपर आएगा, उनकी स्टेटमेंट मजाक बन के आएगी। अब देखना अगर ये कायम होए।
जावेद भाई, आ, जावेद भाई, आप, आप, आप इंटरवीन करना चाह रहे थे ये थोड़ा सा, चूंकि आप कांग्रेस, कांग्रेस में बहुत बेहतर तरीके से आप नजर रखते हैं, तो ये जो ओवरऑल चेंज दिखाई पड़ रहा है, क्या ये आपको लगता है कि ये Mallikarjun Kharge का अपना, अपना, अपना स्टैंड है या ओवरऑल कांग्रेस पार्टी में एक थिंकिंग है विपक्षी एकता को लेकर, लीडरशिप के सवाल को लेकर, प्रधानमंत्री के पद को लेकर?
हाँ, ये ज्यादातर लोग कांग्रेस पार्टी में अब ये इस राय के हैं कि लार्जर oppositionunity होनी चाहिए, थोड़ा अगर एक कदम पीछे भी हटना पड़े और अगर लीडरशिप के इशू पे थोड़ा कंसीड करना है फिलहाल तो कर देना चाहिए। प्रिया ने बहुत महत्वपूर्ण बात की कि कौन इसको इस, इस, इस कड़ी को बांधने वाला एक सूत्रधार होना चाहिए। जैसे पहले वीपी सिंह थे, उसके बाद हरकिशन सिंह सुरजीत थे। इस महाराष्ट्र में अगाड़ी सक्सेसफुल इसलिए हुई है क्योंकि शरद पवार वहाँ हैं, उनके ऐसा समझ बूझ रखने वाला दूरंदेश आदमी है जो इसको जोड़े रहता है।
शरद पवार।
दिल्ली राष्ट्रीय स्तर पे दो लोग हो सकते हैं ये रोल, और वो ऐसे लोग जिनका जो उनको खुद प्रधानमंत्री के दावेदार नहीं है, एक सोनिया गांधी, दूसरा शरद पवार। अब उसमें स्टालिन भी जुड़ जाए, कभी योगदान होगा, औरों का योगदान अपनी अपनी जगह पे होगा। क्योंकि देखिए नीतीश कुमार को भी कुछ क्वार्टर्स में कहा जाता है कि वो इस उम्मीद, उम्मीद में है कि कॉम्प्रोमाइज कैंडिडेट वो हो जाएं। को RAHUL GANDHI के बारे में भी एक, ममता बनर्जी का भी क्लियर कट है। केसीआर को पता नहीं किसने ये उनके कान में ये फूंक दिया है कि भाई आप दो बार मुख्यमंत्री हो गए, अब तो आप प्रधानमंत्री के दावेदार हो गए। तो जो प्रधानमंत्री का दावेदार है वो सबको नहीं जोड़ सकता, ऑल्दो उसके इंटरेस्ट में है कि सबको जुड़ जाए, लेकिन वो सबको जोड़ नहीं सकता।
करेक्ट।
जिसके स्टेक्स नहीं है, जो जो खुलेआम प्रधानमंत्री का दावेदार नहीं है वही कर सकता है। सोनिया गांधी को तजुर्बा है, ये कर चुकी हैं। 2004 में आउट ऑफ नोवेयर उन्होंने यूपीए एक फैशन कर दिया था। शरद पवार के पास एक्सपीरियंस है, समझ बूझ है, वो जो political acumen, political management skill है, वो ये कर सकते हैं। तो ये दोनों लोग अगर, और मुझे मुझे विश्वास ही नहीं है, और it is this is based on information, क्योंकि बैकडोर में कुछ बातें चल रही हैं, आने वाले दिनों में, आने वाले महीनों में ये और जोरी पकड़ेंगी।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।